दोस्तों, मैं VIPIN KUMAR आपका अपने YouTube channel VAP STUDY POINT में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आपको मैथ पढ़ा रहे हैं और मैथ में जो हमारा टॉपिक चल रहा है PROFIT AND LOSS. आगे बढ़ने से पहले आप सबसे पहले क्या करो, हमारे चैनल VAP STUDY POINT को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो दोस्तों, हमने पिछली क्लास में जो हमारी आज क्लास वैसे भी तीन या चार दिन में बाद आपको मिलेगी, किसी कारणवश से हम आपको क्लास प्रोवाइड नहीं करा पा रहे थे, तो आज से आपको कंटिन्यूटी क्लास मिलती रहेगी। तो आप हमारे साथ बने रहिए। और हम आपको एक खुशखबरी भी देने जा रहे हैं कि अब आने वाले दो या तीन दिन बाद आपको सारी क्लास ऑनलाइन मोड में मिल जाएगी। तो आप हमें सपोर्ट करते रहिए और हमारे साथ बने रहिए। तो दोस्तों, बढ़ते हैं हम क्वेश्चन पर। जो हमने पीछे क्वेश्चन कराए थे उससे आगे के जो आज हमारे क्वेश्चन चलेंगे उनको आप अच्छे से समझो और हमारे साथ बने रहिए। तो दोस्तों, क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। जैसे कि आपको पता है हमारे क्वेश्चन कराने का जो तरीका है क्या, सबसे पहले हम क्वेश्चन यहाँ पे लिख देते हैं, ऑप्शन दे दिए हैं, तो आप इसको हमें इसका आंसर कमेंट करके बताइए। यही हमारा प्रोसीजर है। आप सबसे पहले वीडियो को पॉज करो और क्वेश्चन को खुद से करो, क्योंकि आपको सीखना है तो क्वेश्चन सबसे पहले खुद से ही करना पड़ेगा। यदि आपसे नहीं हो रहा तो आगे फिर वीडियो चलाओ, फिर आगे आप यहाँ पे जो हम समझाते हैं उसको अच्छे से समझो। तो आप इसका कमेंट करके आंसर बताइए क्या आएगा, जल्दी करो। चलो बढ़ते हैं हम क्वेश्चन पर करते हैं। क्वेश्चन है हमारा, यदि बिक्री का मूल्य तीन गुना है और लागत मूल्य दो गुना हो तो लाभ पैंसठ प्रतिशत हो जाएगा, तो मौजूदा लाभ प्रतिशत में क्या है। दोस्तों एक अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करते हैं। यदि बिक्री का मूल्य तीन गुना हो, यानी कि जो बिक्री है, बिक्री मूल्य क्या होता है, सेलिंग प्राइस, यदि तीन गुना हो और लागत मूल्य दो गुना यानी कॉस्ट प्राइस दो गुना हो तो लाभ हमें क्या होगा, पैंसठ परसेंट हो जाएगा। तो मौजूदा लाभ परसेंटेज में हमें क्या होगा, ऑप्शन है हमारा बीस प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत और दस प्रतिशत। तो इस क्वेश्चन को करते हैं कैसे। हाँ, यदि मैं मान लिया, हमने माना जो कॉस्ट प्राइस यानी सीपी है वो हंड्रेड है पहले, और क्वेश्चन में कहा यदि लागत मूल्य दो गुना हो जाए। अब यदि कॉस्ट प्राइस दो गुना, दो गुना यानी कि सौ का दो गुना कितना, दो सौ हो जाए, कॉस्ट प्राइस दो गुना हो गया तो हमें प्रॉफिट कितना हो जाएगा, पैंसठ परसेंट का। अब प्रॉफिट होता किस पे, कॉस्ट प्राइस पर। भाई प्रॉफिट परसेंटेज हम जब निकालते हैं तो किसको बेस मानते हैं, कॉस्ट प्राइस को, यानी कि दो सौ को आ, हम बेस मानकर क्या करेंगे, पैंसठ परसेंट इसका प्रॉफिट निकाल लेंगे। अब दो सौ का पैंसठ परसेंट कितना होता है हमारा, दो सौ का पैंसठ परसेंट होता है एक सौ तीस। आप चाहे यहाँ पे निकाल के देख सकते हो, दो सौ गुना पैंसठ बटे सौ, ये तो होता है, यानी दो जीरो से दो जीरो और पैंसठ दूनी एक सौ तीस, यानी कि ये कितना हो जाएगा हमारा, इसमें कितना ऐड कर देंगे एक सौ तीस, यानी कि दो सौ प्लस एक सौ तीस कितना हो गया हमारा तीन सौ तीस, यानी अब सेलिंग प्राइस कितना आ गया हमारा तीन सौ तीस। तो हमें क्या बताना, तो मौजूदा लाभ परसेंट बताना, तो ये कितना है, ये तो पहले यदि बिक्री का मूल्य तीन गुना है, यानी कि यहाँ पे जो सेलिंग प्राइस होगा उसका ये क्या होगा तीन गुना। अब इसका तीन गुना निकालने के लिए कितना हो जाएगा भाई, इसको तीन से भाग कर दो, ये आ जाएगा कितना एक सौ दस, यानी कि जो सेलिंग प्राइस है कितना होगा एक सौ दस। यानी कोई वस्तु सौ रुपये की थी वो बेच कितने में दी एक सौ एक सौ दस में, सौ रुपये की वस्तु एक सौ दस में बेची तो कितने का प्रॉफिट हुआ हमें, कितने परसेंट का हो जाएगा टेन परसेंट का। चाहे आप निकाल लो भाई सौ परसेंट बैठे यानी कि एक सौ दस पे, तो सीधा आंसर क्या आ गया हमारा आंसर डी। आप यहाँ से निकाल सकते हैं इन दोनों का अंतर, जो मैंने प्रॉफिट परसेंट का आपको फॉर्मूला भी बताया था, यानी प्रॉफिट कितना दस का कितने पे सौ पर मल्टीप्लाई बाई सौ, सौ से सौ कट जाएगा, यानी कितना टेन परसेंट। ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर। तो आप इस क्वेश्चन को इस तरीके से कर सकते थे। आप देख लो, समझ लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर बढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आज आपको ऐसे ही अच्छे अच्छे हम क्वेश्चन कराने वाले हैं, तो आप हमारे साथ बने रहिए अंत तक। तो दोस्तों क्वेश्चन पर आ गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसी वस्तु पर लाभ 120 प्रतिशत है, किसी वस्तु पर लाभ 120 प्रतिशत है, यदि क्रय मूल्य 10 प्रतिशत बढ़ जाता है, 10 प्रतिशत से बढ़ जाता है और विक्रय मूल्य वही रहे तो नया लाभ मार्जिन प्रतिशत में क्या होगा? ऑप्शन 50 परसेंट, साठ परसेंट, सौ परसेंट या नब्बे परसेंट। तो दोस्तों कमेंट करो, बताओ आंसर क्या आएगा। अच्छा क्वेश्चन है। नहीं ये जो हमारा क्वेश्चन है नेक्स्ट टाइप चल गया है, इस टाइप पे हम दो तीन आपको क्वेश्चन कराएंगे, तो आप इसको समझ लो। क्वेश्चन में है किसी वस्तु पर लाभ 120 परसेंट है, यदि मैं मान लेता हूँ कॉस्ट प्राइस सीपी हमारा कितना है सौ है, और सौ पर 120 परसेंट का क्या है प्रॉफिट, तो सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा भाई सौ पे 120 प्रतिशत का प्रॉफिट लेने के लिए हमें कितने रुपए का बेचना चाहिए, आप निकाल भी सकते हो सौ गुना एक सौ बीस, ठीक है जी, यानी कि 120 परसेंट, यानी कि सिंपल सा क्या हो जाएगा, जो हमारे यदि सौ पे जितने रुपए का भी हमें मतलब जितना परसेंट का भी प्रॉफिट चाहिए तो क्या करते हैं उसमें उसको ऐड कर देते हैं सौ में, तो यहाँ से यानी सेलिंग प्राइस निकल के आ जाता है हमारा, सिंपल सा सेलिंग प्राइस हो जाएगा कितना दो सौ बीस रुपये, कितना हो जाएगा दो सौ बीस। ठीक है दोस्तों, अब उसके बाद कहा है यदि क्रय मूल्य 10% से बढ़ा दिया जाए, यदि कॉस्ट प्राइस है वो 10% बढ़ा दिया जाए, यानी कि ये हो गया 10%, ये क्या कर दिया हमने, बढ़ा दिया, यानी 100 का 10% कितना, 10, तो कितना हो जाएगा 10 से बढ़ के 110, कितना बढ़ गया आ गया 100, 100 से 110 हो गया, यानी कि 10% बढ़ गया। उसके बाद कहा है यदि विक्रय मूल्य वही रहे, विक्रय मूल्य यानी कि 220 का 220 रहे, तो नया लाभ मार्जिन क्या होगा, यानी कि अब जो कॉस्ट प्राइस है नया वाला, इन दोनों के बीच में हमें क्या निकालना है, प्रॉफिट परसेंट निकालना है, क्या होगा, यानी कि कॉस्ट प्राइस अब कितना है 110 और सेलिंग प्राइस कितना है 220, तो यहाँ से कितने का प्रॉफिट हुआ हमारा भाई 110 से पूरा 220 हो गया सिंपल, यानी दूना हो गया, तो कितना परसेंट, 100% का प्रॉफिट हो रहा है। तो ऑप्शन कौन सा ठीक है, ऑप्शन सी। ऑप्शन क्या है, सी राइट आंसर। चाहे आप निकाल के देख लो, कॉस्ट प्राइस कितना है 110 और सेलिंग प्राइस कितना है 220, यानी कि प्रॉफिट कितना हुआ है यहाँ पर भाई 110 का सामान 220 में बेच दिया तो 110 का ही तो प्रॉफिट हुआ। 110 बटे 110 मल्टीप्लाई बाई 100, 110 से 110 कट जाएगा तो कितना बच गया 100, यानी कि कितने परसेंट का प्रॉफिट हुआ हमें 100%। ये क्या हो गया हमारा आंसर। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर, बने रहिए हमारे साथ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, एक विनिर्माता उत्पादन लागत से 33% अधिक पर अपना विक्रय मूल्य नियत करता है। यदि उत्पादन लागत 12% बढ़ जाती है और विनिर्माता अपने विक्रय मूल्य 10% बढ़ा देता है तो उसके लाभ की प्रतिशत कितनी होगी। ऑप्शन ए, बी, सी और डी आपके स्क्रीन पर आपको दिख रहे होंगे। तो दोस्तों जो पीछे हमने क्वेश्चन कराया है उसमें क्या था, उसमें जो हमारा विक्रय मूल्य था उसको फिक्स कर दिया गया था। इस बार यानी कॉस्ट प्राइस में भी इंक्रीमेंट हुआ है और हमारा सेलिंग प्राइस में भी, यानी कि जो हमारा सेलिंग प्राइस है उसको भी बढ़ा दिया और उसके बाद जो हमारा कॉस्ट प्राइस है वो भी बढ़ा है। तो इससे यानी नेक्स्ट क्वेश्चन उसी बेस पे है, थोड़ा सा उसको बढ़ा दिया है। तो आप देखते हैं करते हैं इसको क्वेश्चन को कैसे करेंगे। एक विनिर्माता उत्पादन लागत मूल्य से तैंतीस प्रतिशत अधिक सॉरी तैंतीस प्रतिशत अधिक पर अपना विक्रय मूल्य नियत करता है। यानी अगर मैं मान लूँ कॉस्ट प्राइस हमारा 100 है, हमेशा हम कॉस्ट प्राइस 100 मान के चलते हैं, तो सेलिंग प्राइस 33% इस पर क्या इसको बढ़ा के बढ़ा दिया गया है, अपना विक्रय मूल्य कर दिया, यानी कि सौ का 33% बढ़ा देंगे तो कितना हो जाएगा सेलिंग प्राइस 133। उसके बाद यदि उत्पादन लागत 12% बढ़ा दिया, यानी कि जो लागत मूल्य है यानी कॉस्ट प्राइस वो 12% बढ़ा दिया गया हो, ये बढ़ा दिया हमने 12%, कॉस्ट प्राइस यानी कि सौ का बारह प्रतिशत बारह, यानी कि सौ और बारह कितने, एक सौ बारह। उसके बाद आगे कहा है यदि विक्रय मूल्य टेन परसेंट बढ़ा दिया गया हो, विक्रय मूल्य भी हमारा क्या हो, टेन परसेंट बढ़ा दिया गया हो, तो ये कितना हो जाएगा, तैंतीस का दस परसेंट। भाई टेन परसेंट का मतलब ये तो है वन पॉइंट वन, बीस परसेंट का मतलब होता है हमारा कितना, वन पॉइंट टू, तीस परसेंट का मतलब होता है हमारा वन पॉइंट थ्री। यानी कॉस्ट प्राइस का इस तरीके से हमने आपको परसेंटेज जब चैप्टर पढ़ाया था उसमें अच्छी तरीके से समझा दिया था। तो ये हो गया हमारा इस तरीके से, यानी कि जो हमारा तैंतीस का टेन परसेंट होगा कितना, वन पॉइंट वन, ये समझ में आ गया होगा आपको। यानी कि चाहे आप इसको निकाल के भी देख सकते हो ऐसे इस प्रकार से। भाई टेन परसेंट का मतलब यही तो है, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी। और फिर हमारा किसी भी चीज़ को हम किसी हंड्रेड मानते हैं, हंड्रेड का टेन परसेंट निकालेंगे, यानी कि इससे यहाँ पे ये हो जाएगा इस तरीके से, और फिर इसकी मल्टीप्लाई करा देते हैं, यानी कि इतना जोड़ देते हैं इसमें तो इतना ही आ जाता है हमारा। इस तरीके से आप इसको भी कर सकते हो। अब ये हो गया हमारा यहाँ से। अब क्या करें, यदि मुझे क्या आगे क्या निकालना है, उसके लाभ प्रतिशत की गणना करनी है, यानी कितना प्रॉफिट परसेंट हुआ है। भाई यहाँ से हमारे पास कॉस्ट प्राइस है, सेलिंग प्राइस है, यदि मैं इन दोनों का यहीं से सीधा सीधा रेशो निकाल दूँ तो हमारा क्या आ जाएगा, प्रॉफिट परसेंट निकल जाएगा। यानी कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस का रेशो ले लो। ये पॉइंट हटाने के लिए यहाँ से पॉइंट हट जाएगा तो इधर एक जीरो बढ़ जाएगी। आगे काट लो, कितने से कट सकता है ये उन्नीस, ये उन्नीस से कर, ये, ये कट जाएगा सात से उन्नीस बार। ये कितना कट जाएगा हमारा, सतेकम सात, सात छंग बयालीस यानी एक सौ साठ। और फिर ये हो गया हमारा उन्नीस गुना ग्यारह यानी एक सौ साठ रेशो ग्यारह नौ निन्यानवे, ग्यारह कम ग्यारह कितना हो गया दो सौ नौ। अब एक सौ साठ की कोई वस्तु दो सौ नौ में बेच दी तो कितने का प्रॉफिट हुआ हमारा, ये हो गया हमारा फोर्टी नाइन का, उनचास का कितने पे एक सौ साठ का, यानी कि उनचास का प्रॉफिट हुआ है एक सौ साठ पर मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। ये कट जाएगा जीरो से जीरो, दो से पाँच बार, दो से आठ बार, उनचास पंजे कितना हो गया हमारा दो सौ पैंतालीस बटे कितना आठ, ये कितना हो जाएगा आठ या चौबीस, और फिर जीरो तीस और पाँच बटे आठ, यानी ऑप्शन कौन सा ठीक है, option second is the right answer. समझ आ गया होगा किस तरीके से क्या है। पहले में क्या था, यहाँ तक का पोर्शन दिया गया था और ये इन, इसमें यानी सेलिंग प्राइस में इंक्रीमेंट नहीं हो रहा था, सेलिंग प्राइस में कोई भी वृद्धि नहीं हो रही थी। लेकिन इस क्वेश्चन में यहाँ से एक स्टेप बढ़ा दिया है कि टेन परसेंट का उसको सेलिंग प्राइस पे भी प्रॉफिट हो गया। तो उससे आगे हमने इस प्रकार कर लिया, इसका जो आंसर होगा हमारा बी राइट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, एक वस्तु को बेचने पर उसके विक्रय मूल्य का 220% लाभ होता है। कितना लाभ होता है क्रय मूल्य का? 220% लाभ होता है। यदि क्रय मूल्य में 25% की वृद्धि होती है, क्रय मूल्य में 25% की वृद्धि होती है, लेकिन विक्रय मूल्य समान रहता है। इस बार को जो हमारा सेलिंग प्राइस है यानी क्रय मूल्य में वृद्धि होने के बाद वो हमारा समान यानी कि जो पहला था इतना ही रहता है। तो नया लाभ प्रतिशत मूल लाभ प्रतिशत से कितने प्रतिशत कम है? ऑप्शन हमारा ए बाईस परसेंट, बी छब्बीस प्रतिशत, C twenty nine percent and D thirty one percent. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके हमें बताइए, इसका आंसर क्या होगा। वीडियो पॉज करो, क्वेश्चन को करने की कोशिश करो, क्योंकि आप जितना खुद से करोगे, जितनी प्रैक्टिस अपने आप यानी स्वयं करोगे, इतने ही आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है पेपर में। तो दोस्तों आप इस क्वेश्चन का कमेंट करके आंसर जरूर बताइएगा, हम आपको ये क्वेश्चन करा देते हैं। देखो किस प्रकार हम इस क्वेश्चन को करते हैं। वही जो पीछे हम कंसेप्ट लगा रहे हैं उस कंसेप्ट का ही यूज यहाँ पे करेंगे, यानी एक वस्तु को बेचने पर क्रय मूल्य का 220% लाभ होता है। तो हम कैसे करते हैं, माना हमारा जो कॉस्ट प्राइस है हमेशा हम 100 मान के चलते हैं, और कॉस्ट प्राइस यानी 100 पर 220% का लाभ हुआ तो सेलिंग प्राइस कितने का हो जाएगा भाई, 100 पे 220% का लाभ यानी 100 और प्लस 220, तो सेलिंग प्राइस कितना हो गया 320। ये डायरेक्ट आपको समझ में आ गया होगा किस प्रकार हमने पीछे जो प्रीवियस क्वेश्चन कराए हैं उनमें बताया था कि ये डायरेक्ट कैसे आता है। ठीक है दोस्तों, अब आगे कहा है यदि क्रय मूल्य में 25% की वृद्धि यानी कॉस्ट प्राइस में 25% की वृद्धि कर दे तो यानी कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट जो, जो हमारा कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य या लागत मूल्य है, जब 25% की वृद्धि कर देंगे तो वो कितना हो जाएगा 100 से 125। लेकिन विक्रय मूल्य समान रहता है, यानी अब जो सेलिंग प्राइस है वो कितना रहता है हमारा 320 ही रहता है। तो नया लाभ प्रतिशत, अब यहाँ से जो हमारा नया लाभ प्रतिशत होगा और जो मूल लाभ प्रतिशत से कितने प्रतिशत कम है ये निकालना है। यानी सेलिंग प्राइस अब कितना है 220 ही है, तो अब यहाँ से निकाल लो कितना लाभ होगा, यानी कि या तो आप डायरेक्ट इसको एसपी यानी सीपी और एसपी का रेशो निकाल के कर सकते हो, या इस तरीके से 125 की कोई वस्तु 320 रुपये में बेची, इस तरीके से भी आप निकाल सकते हो। लेकिन इतना ज़्यादा इसको इस तरीके क्वेश्चन को जब करने के लिए आपको मैं शॉर्ट बताता हूँ, जब भी 125 हो तो उसमें 0.8 की मल्टीप्लाई करा दो, इधर भी और इधर भी, यानी कि 125 अट्ठे जब हम इन दोनों की मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये आता है हमारा 100 हो जाता है, कितना 100। ठीक है दोस्तों, आप इसको करके भी देख सकते हो।
ये एक जीरो से ये पॉइंट कट जाएगा, आठ दूनी सोलह और आठ ते चौबीस और एक पच्चीस, यानी कि कोई जो सौ की सौ कोई वस्तु अब कितनी है, सौ रुपये की है और बेची कितने में जा रही है, दो सौ छप्पन में। तो कितने का प्रॉफिट हो रहा है यहाँ पर, यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है हमारा एक सौ छप्पन रुपये का। कितने का, एक सौ छप्पन रुपये का। अब हमें बताना जो लाभ प्रतिशत है, जो हमें लाभ होया वो प्रतिशत में बताना है, इनके जो नया लाभ प्रतिशत जो पहले वाले का कितने प्रतिशत कम है। तो जब हम परसेंट में चलेंगे प्रॉफिट परसेंट का, हम यहाँ से भी क्या करेंगे, दोनों का रेशो निकाल लेंगे, तो हमें सीधा सीधा लाभ प्रतिशत में आंसर मिल जाएगा। यानी कि पहले प्रॉफिट कितने का हो रहा था, दो सौ बीस परसेंट का, यानी कि दो सौ बीस परसेंट अनुपात एक सौ छप्पन, ठीक है जी, कितना हो जाएगा एक सौ छप्पन। अब यहाँ से इन दोनों का रेशो निकाल लो, अब काट लो, किससे कट जाएगी, चार से कट जाएगी, नहीं चार से कटती है, देख तो देख लो ये चार से चार पंजे बीस और चार पंजे बीस, ठीक है जी। उसके बाद चार तिया बारह, उसके बाद कितने बज गए, चार निम छत्तीस, ठीक है दोस्तों। यानी कोई पचपन का, पचपन से कितने पे हो गया हमारा उनतालीस, कितने का अंतर आया हमारा यहाँ पर, इसमें से इसको घटा सकते हो, यानी पंद्रह में से नौ छः, यहाँ पे हमारा कितना सोलह, ठीक है जी, कितना हो गया सोलह। अब इसको परसेंटेज में निकालने के लिए सोलह बटे पचपन मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, यही तो होता है हमारा। अब ये कट जाएगा पाँच से, और ये पाँच से कितनी बार, बीस बार, यानी कितना हो गया, ये हो गया हमारा सोलह दूनी बत्तीस, तीन सौ बीस बटे ग्यारह, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ से देख लो ग्यारह दूनी बाईस, यानी कि ऑप्शन डी तो हो नहीं सकता, ग्यारह तीन तैंतीस ज़्यादा हो जाएगा। ग्यारह दूनी बाईस कितने बज गए हमारे दस, ग्यारह नम निन्यानवे, यानी लगभग ये जो ऑप्शन है हमारे अप्रोक्स में दिए हुए हैं, तो इसका ऑप्शन यानी कि उनतीस प्रतिशत इज द राइट आंसर, यानी कि जो नया प्रतिशत जो नया लाभ प्रतिशत है वो मूल प्रतिशत, जो हमारा मूल लाभ प्रतिशत से कितना कम है, उनतीस प्रतिशत, यही इसका आंसर हो जाएगा। दोस्तों एक अच्छा क्वेश्चन था, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इस तरीके के क्वेश्चन पेपर में आपको मिल जाएंगे। ये हमने आपको बिल्कुल शॉर्ट तरीके से समझाया है। ये हमारा तीस से चालीस सेकंड का क्वेश्चन है, यदि आप इसकी प्रैक्टिस करोगे तो। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन है हमारा, जब किसी वस्तु को उसके विक्रय मूल्य की, एक चीज़ याद रखना, किसी क्वेश्चन पर आप जब क्वेश्चन को पढ़ते हो तो उसकी एक एक वर्ड की जो मीनिंग है उसको अच्छे से समझ लिया करो, यानी उसका अर्थ क्या, यानी किस चीज़ पे कुछ भी कैलकुलेशन करनी है। जब किसी वस्तु को उसके किसी यानी विक्रय मूल्य की सात बटे सात बटे आठ कीमत पर बेचा जाता है तो सैंतीस प्रतिशत की हानि होती है। यानी कि जब विक्रय मूल्य की सात बटे आठ पर आठ की कीमत पर बेचा जाता है तो सैंतीस प्रतिशत की हानि होती है। लाभ प्रतिशत क्या होगा जब उसी वस्तु को उसके विक्रय मूल्य के उन्नीस बटे बारह दाम पर बेचा जाएगा। उन्नीस जब हमें यानी कि विक्रय मूल्य के उन्नीस बटे बारह दाम पर बेचा जाएगा तो हमें प्रॉफिट परसेंट क्या होगा। इस तरह के क्वेश्चन हमने पीछे वाली वीडियो जो पीछे वाला लेक्चर है उसमें भी कराया था आपको। एक बार फिर आपको मैं ये क्वेश्चन करा देता हूँ। वैसे आप यदि आपसे ये आपने पीछे वाले जो लेक्चर लेक्चर थे वो लिए होंगे तो आप ये क्वेश्चन खुद से कर लोगे ईजीली। हमें इस क्वेश्चन का कमेंट करके आप आंसर भी बताइए, हम आपके कमेंट देख रहे हैं क्या आप इसका आंसर देने वाले हो। मैं आपको ये क्वेश्चन करा देता हूँ और आप अपना जो आंसर दिया है उसको मैच भी कर सकते हो। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन पर। जब किसी वस्तु को उसके विक्रय मूल्य की सात बटे आठ कीमत पर, यानी कि सात बटे आठ और उन्नीस बटे बारह, ठीक है जी, यानी कि अब हमें यहाँ से विक्रय मूल्य तो पता नहीं विक्रय मूल्य क्या होगा, क्योंकि विक्रय मूल्य की सात बटे आठ पर और विक्रय मूल्य की उन्नीस बटे बारह पर बेची जा रही है। तो हम क्या करते हैं ऐसी कंडीशन में जब हमारी फ्रैक्शन वैल्यू दी हो तो विक्रय मूल्य यानी कि जो सेलिंग प्राइस है उसको क्या मानेंगे, आठ और बारह का एलसीएम। आठ और बारह का एलसीएम कितना होगा, ट्वेंटी फोर। यानी कि हमने मान लिया, ये माना है जो हमारा सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य है वो चौबीस है। जब चौबीस के सात बटे आठ यानी चौबीस का सात बटे आठ, आठ या चौबीस यानी कितना, कोई वस्तु इक्कीस रुपये में बेची जाती है तो हमें सैंतीस प्रतिशत की हानि होती है। हमेशा कॉस्ट प्राइस हंड्रेड मानते हैं, भाई हंड्रेड में से हमने सैंतीस की हानि होगी तो बेच कितने में दी, सिक्सटी थ्री रुपीज़ में, क्योंकि जो कॉस्ट प्राइस है हमेशा हंड्रेड मान के हम चलते हैं। यानी कि कोई जब किसी वस्तु को यानी चौबीस रुपये की जो वस्तु कोई सॉरी चौबीस रुपये किसी वस्तु का विक्रय मूल्य है, जब चौबीस का सात बटे आठ में कोई वस्तु बेची जाती है तो हमें सैंतीस परसेंट की लॉस हो जाता है यानी हानि हो जाती है। तो वस्तु कितने रुपए में बेची, सिक्सटी थ्री में। यदि हम चौबीस का उन्नीस बटे बारह में बेचते हैं, ये हो जाएगा चौबीस दूनी बारह दूनी चौबीस, बारह दूनी चौबीस और उन्नीस दूनी अड़तीस, यानी कि जब अड़तीस रुपये में हम उसको बेचेंगे तो हमें कितने प्रतिशत का लाभ होगा। यही तो हमारा क्वेश्चन था भाई। ये इसका कितने गुना है, तीन गुना, इक्कीस तीन तिरसठ, तो ये जब हम अड़तीस में बेचेंगे ये भी तीन परसेंट यानी इसका तीन गुना होगा। यहाँ से इसको अड़तीस तिया कितने होंगे हमारे, एक सौ चौदह। कितना अड़तीस तिया होते हैं हमारे एक सौ चौदह। यानी कि जब कोई सौ रुपये की वस्तु अब कितने में बेची जा रही है, एक सौ चौदह में, तो कितने परसेंट का प्रॉफिट हो गया हमारा, चौदह प्रतिशत। ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर। समझ आ गया होगा क्वेश्चन, सिंपल सा क्वेश्चन था। हमें जो यहाँ पे क्वेश्चन करना था वो सेलिंग प्राइस को लेकर करना था, यानी सेलिंग प्राइस हम दोनों का जो भी एलसीएम है वो मान लेते हैं चौबीस। अब चौबीस का सात बटे आठ कितना होगा, इक्कीस। जब इक्कीस में बेचे जा रहे तो सैंतीस प्रतिशत की हमें हानि हो रही है, यानी सौ में से हम सैंतीस घटा देंगे तिरसठ हमारा विक्रय मूल्य हो जाएगा, इक्कीस का तीन गुना। इसी प्रकार जब हम यानी कि चौबीस को उन्नीस बटे बारह में कोई वस्तु बेचते हैं तो कितने रुपए में, यानी अड़तीस में बेचेंगे तो ये भी इसका तीन गुना कितना, एक सौ चौदह में। तो प्रॉफिट कितने परसेंट का, चौदह परसेंट का। अब दो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो वस्तुओं की कीमतों का अनुपात पाँच अनुपात आठ में है। यदि पहले की कीमत में एक्स प्रतिशत की वृद्धि हुई और दूसरे की कीमत में तीस प्रतिशत की कमी हुई। ये पॉइंट आप नोट कर लो, पहले में वृद्धि हो रही है और दूसरे वाले में क्या हो रही है, तीस प्रतिशत की कमी। तो ए और बी की नई कीमतें सत्रह अनुपात चौदह के अनुपात में है, तो हमें x का मान क्या होगा। ऑप्शन हमारे दिए है ए चालीस, बी अड़तीस, सी चौंतीस और डी छत्तीस। तो आप इसका आंसर हमें कमेंट करके बताएं। वीडियो पॉज करो, क्वेश्चन को खुद से करने की कोशिश करो, अदरवाइज आपको हम ये क्वेश्चन स्क्रीन पे करा रहे हैं। देखो किस तरीके से इस क्वेश्चन को हम करेंगे। सबसे पहले दिया है दो वस्तु है कोई हमने मान ली जो उनकी कीमत ए और बी है और जो उनका रेशो दिया है कितना, पाँच अनुपात आठ के रेशो में, यानी कि इस रेशो में उन दोनों कीमतों का हमें वस्तु की कीमतों का रेशो दिया है पाँच अनुपात आठ। यदि पहले की कीमत में एक्स परसेंट की वृद्धि, एक्स परसेंट की वृद्धि हुई है, ये अगर ऊपर को एरो दिखा रहा तो ये क्या बताया था मैंने, इंक्रीमेंट हो रहा है यानी वृद्धि हो रही है, और दूसरे की कीमत में क्या हो रही है, तीस प्रतिशत की कमी, ये हो गई कमी। जब ये कंडीशन बन जाती है तो ए और बी की जो नई कीमत आती है उनका जो अनुपात है वो किस रेशो में है, सत्रह अनुपात चौदह में। ठीक है जी। तो हमें x यानी कि ये वाला जो हमें कितने प्रतिशत की यहाँ पे इंक्रीमेंट हुआ है वो हमें बताना है, यानी कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, यानी x की वैल्यू निकालनी है। ऑप्शन हमारे दिए हुए हैं। तो दोस्तों करते हैं किस प्रकार हम इस क्वेश्चन को करेंगे। अब यानी जो वस्तु बी है उसकी जो कीमत कितनी है, आठ, आठ, आठ में जब तीस प्रतिशत की वृद्धि यहाँ क्या हो रही है, कमी हो रही है। ठीक है, क्या हो रही है, कमी। तो आठ का तीस प्रतिशत आप निकाल लोगे, आठ का तीस प्रतिशत आपने यहाँ से निकाला, ये जीरो से जीरो कैंसिल, यानी आठ या चौबीस और बटे दस, और इसको दस से भाग करने के लिए कितना हो जाएगा, टू पॉइंट फोर, यानी कि आठ में से टू पॉइंट फोर की क्या हो गई, कमी। तो अब यहाँ पे कितनी बच गई भाई, आठ में से इसको घटा दो, आठ इसको घटाओगे तो ये छः पॉइंट यहाँ पे कितना हमारा पाँच सॉरी सात, तो ये कितना हो गया फाइव पॉइंट सिक्स।
इस तरीके से हम इसको यहाँ से यानी कि आठ की जो तीस प्रतिशत की कमी होने के बाद वस्तु की कीमत कितनी बच गई, फाइव पॉइंट सिक्स। यानी ये अब देखो, लेकिन क्वेश्चन में अब बची तो इतनी है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग है कितनी, चौदह, तो ये इसका कितना गुना, चौदह चौका छप्पन, यानी जीरो पॉइंट फोर गुना हो जाएगा। इसी प्रकार जो हमारी ए की जो कीमत है वो भी सत्रह की जीरो पॉइंट चार गुना, सत्रह चौका अड़सठ, कितना हो गया सिक्स पॉइंट एट। तो कोई वस्तु पहले उस वस्तु की कीमत कितनी थी आठ, अब कितनी हो गई सिक्स पॉइंट एट। पहले कितनी थी पाँच, अब कितनी हो गई है सिक्स पॉइंट एट। तो कितने की वृद्धि हुई है, यहाँ से वृद्धि हो गई हमारी वन पॉइंट एट की, कितने पर, पाँच पर, बटे सॉरी मल्टीप्लाई परसेंटेज के लिए क्या करते हैं हम, सौ से गुना, अब गुना करा देंगे, एक ये जीरो है इससे पॉइंट कैंसिल हो जाएगा, पाँच से इसको भाग करेंगे तो कितना दो बार, यानी कितना हो गया हमारा अट्ठारह गुना दो, अट्ठारह दूनी छत्तीस। तो ये अट्ठारह दूनी छत्तीस यानी कितना थर्टी, यहाँ पे हो जाएगा हमारा छत्तीस प्रतिशत, यानी कि जो वृद्धि हुई है यानी एक्स का मान, सॉरी यहाँ पे ये प्रतिशत भी, हाँ प्रतिशत ही होगा, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा, ऑप्शन डी, आंसर डी जो है हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। एक्स का एक्स बराबर कितना यानी तीस पर यहाँ पे थर्टी सिक्स परसेंट की वृद्धि होगी, option D is the right answer. Screenshot आप इसका ले सकते हो। अब बढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, एक कमीज की लागत मूल्य बीस प्रतिशत बढ़ जाती है। एक व्यापारी कमीज के विक्रय मूल्य को इस प्रकार परिवर्तित करता है कि लाभ प्रतिशत समान रहे। <clears throat> विक्रय मूल्य को इस प्रकार परिवर्तित करता है कि जो लाभ प्रतिशत है वो समान रहे। तो नए विक्रय मूल्य पर कमीज को बेचने से व्यापारी को दस रुपये अधिक लाभ होता है। जब नया विक्रय मूल्य यूज करके हम उस यानी कमीज को बेच रहे हैं तो दस रुपये कितने, दस रुपये अधिक लाभ होता है। तो व्यापारी का नया लाभ रुपयों में क्या होगा, तो व्यापारी का नया लाभ रुपयों में क्या होगा, ऑप्शन हमारे पचास, बी ऑप्शन सौ, सी है साठ और डी चालीस। तो दोस्तों देखने में क्वेश्चन आपको बहुत बड़ा लग रहा होगा, लेकिन अगर आप इस क्वेश्चन की लैंग्वेज समझ पा रहे हो तो ये दस ही सेकंड का क्वेश्चन है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। बच्चे इस क्वेश्चन में बहुत कंफ्यूज हुए थे। ये दो हज़ार अट्ठारह सीजीएल मेंस में पूछा गया क्वेश्चन है। तो आप इस क्वेश्चन को देखो किस तरीके से करेंगे। यदि एक कमीज की लागत मूल्य बीस प्रतिशत बढ़ा दी और एक व्यापारी कमीज के विक्रय मूल्य इस प्रकार परिवर्तित करता है कि लाभ प्रतिशत समान रहे, यानी कहने का मतलब क्या है, यदि हम क्या कर रहे हैं लागत मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस बढ़ा रहे हैं, कॉस्ट प्राइस हमारा बढ़ता है तो हमारा सेलिंग प्राइस में हमें बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि हमें करना क्या है, जो लाभ प्रतिशत है वो समान रखना है।
भाई प्रॉफिट परसेंट होता क्या है? प्रॉफिट परसेंट जो हमने बताया था, यानी P upon hundred, hundred multiply sorry P upon C P into hundred, इस तरीके से हमने बताया था। और जो लाभ होता है, लाभ क्या होता है हमारा, यानी कि जो लाभ यानी प्रॉफिट होता है हमारा क्या होता है, selling price minus cost price, यानी कि P के स्थान पर हम इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, S P minus C P upon C P into hundred. ये भी हमारा क्या होता है, प्रॉफिट परसेंट। यानी कहने का मतलब ये है, जब हमारा कॉस्ट में यानी कि कॉस्ट प्राइस बढ़ेगा तो सेलिंग प्राइस भी बढ़ना चाहिए, क्योंकि तभी तो हमारा प्रॉफिट परसेंट सेम होगा। समझ आ रही है आपको बात? ये समझ आ रही है नहीं? कमेंट करके बताओ भाई। प्रॉफिट परसेंट यानी कि लाभ प्रतिशत समान कब होगा, यानी यदि कोई वस्तु पहले यानी कि कॉस्ट प्राइस पर हमने 20% का प्रॉफिट हुआ, ठीक है जी, तो हमें प्रॉफिट परसेंट बराबर रखना है तो हमारा सेलिंग प्राइस भी हमें बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि वो उस पर भी इतने परसेंट का ही प्रॉफिट होगा। यही कंसेप्ट हम यहाँ पे क्वेश्चन में यूज करेंगे। देखो करते हैं कैसे। तो हमारा जो सी पी है बीस प्रतिशत बढ़ रहा है, यदि हमें सी पी बीस परसेंट बढ़ाना बढ़ता है तो हमारा सेलिंग प्राइस भी हमें क्या करना पड़ेगा, बीस परसेंट बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि हमें प्रॉफिट परसेंट समान रखना है, इक्वल रखना है। ये कर रखा कि लाभ प्रतिशत समान रहे भाई, ये जब भी तो यदि मान लो देखो, यदि profit percent S P minus C P upon C P into hundred है, ये है, और अब क्या कर दिया हमने, कॉस्ट प्राइस बीस प्रतिशत बढ़ा दिया। बीस परसेंट का मतलब क्या बताया था अभी जब हमने पीछे परसेंटेज चैप्टर करा था, तो बीस प्रतिशत का मतलब क्या आता है वन पॉइंट टू, तीस परसेंट का मतलब क्या था वन पॉइंट थ्री, दस परसेंट का मतलब क्या था वन पॉइंट वन। तो ये कंसेप्ट आपको पीछे क्वेश्चन में भी बताया था और यहाँ पे भी मैंने दोबारा आपको रिवाइज करा दिया हो, तो इसको याद रखना आप। तो यानी कि जब कॉस्ट प्राइस हमारा बीस प्रतिशत बढ़ रहा है तो हमारा क्या है, लाभ प्रतिशत समान रहेगा, तो इसमें भी तो ये इस तरीके से तो हो गए, तभी तो हमारा प्रॉफिट परसेंट जो है इक्वल होगा। ठीक है दोस्तों, क्योंकि यहाँ से क्या होगा, सब में ये कॉमन है, ये कट जाएगा, कॉमन लेके बाहर डायरेक्ट आपको बता दिया इस तरीके से, तभी तो ये दोनों इक्वल आएंगे। तो इस कंसेप्ट का यूज करते हैं। देखो का है कि जो हमारा लागत मूल्य है वो 20% बढ़ जाता है। 20% का मतलब होता क्या है, 20% जो हमारा 20% होता है एक बटे पाँच, ठीक है जी, यानी जो पहले कोई वस्तु पाँच से कितनी होगी, अब छः होगी। एक व्यापारी कमीज के विक्रय मूल्य को इस प्रकार परिवर्तित करता है कि लाभ प्रतिशत समान रहे। जो नया विक्रय मूल्य पर कमीज को बेचने से व्यापारी दस रुपये अधिक कमाता है। अब कोई वस्तु पहले पाँच में बेची जा रही थी, अब बेच कितने रहे हैं, छः में, तो कितने रुपए का फायदा, एक रुपये का। लेकिन क्वेश्चन में कितने रुपए अधिक में बेच रहा है, दस प्रतिशत अधिक के लाभ पर, यानी एक जो है वो किसके बराबर है, दस के, यानी कि एक का दस कितना गुना, दस गुना। तो व्यापारी को नया लाभ, नया लाभ यही तो हो रहा है, यानी ये भी कितना, दस गुना, यानी कि दस, यहाँ पे दस गुना छः कितना, साठ। तो जो व्यापारी को नया लाभ होगा रुपयों में कितना हो जाएगा, साठ रुपये, यानी option C is the right answer. बस दोस्तों इसका यही क्वेश्चन का जो हमारा निचोड़ यानी कि रिजल्ट निकला है, ये छोटा सा था, सिंपल। आप इसको यदि आपको ये क्वेश्चन की लैंग्वेज समझ में आ जा रही थी तो आप इसको दस से पाँच से यानी पाँच से दस सेकेंड में इसको कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन पर आगे, हम नेक्स्ट टाइप के आपको क्वेश्चन कराने वाले हैं। तो इस टाइप को आप अच्छे से समझ लो, ये फिक्स टाइप है। इस तरीके के क्वेश्चन पेपर में कम से मतलब ज़्यादा बार अब तक आए हुए हैं। इस टाइप के क्वेश्चन काफ़ी बार पेपर में बनते हैं, तो आप इस टाइप को बहुत अच्छे से समझो, बहुत इंपॉर्टेंट टाइप है। तो दोस्तों बढ़ते हैं, क्या है हमारा कंसेप्ट। यदि कोई दुकानदार किसी वस्तु को पाँच सौ रुपये में बेचता है तो उतनी ही हानि होती है जितनी उसे सात सौ रुपये में बेचने पर लाभ। तो वस्तु का कॉस्ट प्राइस क्या होगा, यानी लागत मूल्य क्या होगा। कहने का मतलब क्या है, यदि कोई वस्तु है उसको किसी मूल्य पर बेच दिया, जब उस मूल्य पर बेचने के बाद उसको जितनी हानि होती है उतना ही लाभ होता है जब उससे कुछ अधिक रूपों में उस वस्तु को बेचते हैं। यानी कि सपोज that, जैसे कि ये क्वेश्चन है हमारा, यदि कोई वस्तु है जब हम उसको पाँच सौ रुपये में बेचते हैं तो उतनी ही हानि होती है जितनी सात सौ रुपये में बेचने पर उसको लाभ होता है। तो वस्तु का कॉस्ट प्राइस यानी सीपी हमें निकालना है। यानी कहने का मतलब क्या है, जो हमारा यहाँ पे दो तरीके से है, ये एक तो सिंपल रुपयों में बात चलती है, यानी इतना लाभ हो गया या इतनी हानि होगी। एक लाभ प्रतिशत भी होता है, एक हमारा लॉस परसेंट भी होता है। तो दोनों बात एक ही है, चाहे आप यानी कि प्रॉफिट परसेंट की बात कर लो या हमारा लॉस परसेंट की बात कर लो, या सिंपल आप इस तरह यानी कि रुपयों में भी जो लाभ होगा या हानि होगी दोनों की इक्वल, यानी कि जो हमारा loss percent is equal to profit percent, यानी कि इस कंसेप्ट में यदि और फिर हमें इस कंसेप्ट ये वाला कंसेप्ट दिया हो सीपी निकालना हो तो आपको क्या करना होगा, सीपी निकालने के लिए जो ये दोनों वस्तु दी होगी, इन दोनों वस्तुओं की जो कीमत है उन दोनों कीमतों का एवरेज हमें निकालना होगा। यानी सीपी क्या होगा, 500 प्लस 700 बटे दो, एवरेज यही तो करते हैं, इनका एवरेज निकाल लेंगे कितना, यानी कि सीपी ये 500 700 कितना 1200 बटे दो, यानी दो से काट देंगे कितना 600, यानी जो सीपी आएगा वो हमारा कितना हो जाएगा 600।
चाहे आप इसको देख लो, कुछ छः सौ जो किसी वस्तु का लागत मूल्य छः सौ है, यानी कि छः सौ की वस्तु पाँच सौ रुपये में बेच दी तो कितने की हानि, सौ रुपये की हानि हुई। और छः सौ की वस्तु यदि सात सौ में बेच दी तो कितने का प्रॉफिट, सौ रुपये का प्रॉफिट, यानी हो नहीं गया वही। यानी कि किसी वस्तु को हम जब पाँच सौ रुपये में बेच रहे हैं तो जितनी हानि हो रही है पाँच सौ रुपये में बेचने पर, जब सात सौ में बेचते हैं उतना ही हमें प्रॉफिट हो रहा है, यानी सौ रुपये की हानि बराबर सौ रुपये के लाभ के, ये वाला कंसेप्ट है। तो जब इस तरीके का हमारी कंडीशन बनती है तो हम क्या करेंगे, जो यदि हमें सीपी यानी कि लागत मूल्य निकालना हो तो इन दोनों कीमतों का एवरेज निकाल लेंगे, वही हमारा सीपी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब बढ़ते हैं क्वेश्चन पर। ये आपको हमने समझाने के लिए कंसेप्ट बता दिया है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु को सत्तावन सौ अट्ठावन अट्ठानवे रुपये में बेचने पर प्राप्त हानि उस वस्तु को आठ सौ बीस रुपये सॉरी आठ हज़ार बीस रुपये में बेचने पर प्राप्त लाभ के बराबर है। तो उस वस्तु को कितने रुपए में बेचा जाए ताकि उसे चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत का लाभ हो। ऑप्शन हमारे दिए हुए हैं ए, बी, सी और डी। पीछे वाला हमने जो कंसेप्ट बताया है आपको उसी कंसेप्ट पर बेस ये क्वेश्चन है, तो आप इसका कमेंट करके हमें आंसर बता सकते हैं। आप इस क्वेश्चन को हम आपको करके दिखाते हैं किस तरीके से क्वेश्चन करेंगे। यानी कि कंडीशन वही बननी है, यानी जब हम सत्तावन सौ अट्ठा सत्तावन सौ अट्ठानवे रुपये में बेचने पर जो प्राप्त हानि है उस वस्तु को आठ हज़ार बीस रुपये में बेचने पर प्राप्त लाभ के बराबर है। तो सबसे पहले यहाँ से हम क्या निकालेंगे, कॉस्ट प्राइस निकालेंगे। तो कॉस्ट प्राइस हम कैसे निकालते हैं, यानी सीपी जब हम निकालते हैं इन दोनों वस्तु, यानी इस जो इतने जितने रुपए में ये बेची और जितने में ये प्रॉफिट एंड जो लॉस वाली कंडीशन वाली जो हमारी ये वैल्यू थी, इन दोनों का क्या निकालते हैं हम एवरेज। यानी सबसे पहले इनका एवरेज निकालेंगे तो हमारा एवरेज जो होगा वही हमारा कॉस्ट प्राइस हो जाएगा। यही हमने आपको पीछे क्वेश्चन में बताया है। यानी इन दोनों को जब जोड़ते हैं, यहाँ पे जोड़ लो कितना हो जाएगा, आठ ग्यारह और आठ और तेरह बटे दो, यानी कि छः नौ जीरो नौ, यानी कॉस्ट प्राइस जो हमारा आ गया सिक्स नाइन जीरो नाइन आ गया। आगे का है, यानी कि उस वस्तु पर कितने रुपए में बेचा जाए जब उस पर कितना चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत का लाभ हो। यानी कि अब जो हमारी कॉस्ट प्राइस इतने पर चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत का लाभ हमें प्राप्त करने पर कितने में इसको सेल करना पड़ेगा, चौदह सही दो बटे सात परसेंट का मतलब आपको पता है क्या होता है, एक बटे सात, यानी कि सात से कितने में आठ में बेचा जाए। तो यहाँ से हम सेलिंग प्राइस डायरेक्ट आपको बताया था किस तरीके से हम इसको निकाल सकते हैं, यानी कि इसका कितना आठ बटे सात हम निकाल लेंगे। तो इसको करते हैं सात निम तिरसठ, कितने बच गए हमारे छः, सात अट्ठे छप्पन और फिर चार सात सत्ते उनचास, और ये सात अट्ठे छप्पन का छः का और आठ अट्ठे चौंसठ, चौंसठ और सात अट्ठे छप्पन पाँच सौ आठ अट्ठे चौंसठ, चौंसठ और पाँच यानी कि नौ, हासिल छः और ये हो गया हमारा आठ नौ बहत्तर, बहत्तर और सेवेंटी एट। ठीक है दोस्तों, यानी जो सेलिंग प्राइस हो जाएगा हमारा हो जाएगा अठहत्तर सौ छियानवे। इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को कर सकते थे। स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो, आंसर हमारा डी हो जाएगा। अब इसी तरीके के दो तीन क्वेश्चन आपको हम आगे और कराते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आप देख रहा हो आपको स्क्रीन पर क्वेश्चन आ गया है। क्वेश्चन को पढ़ो और करने की कोशिश करो। पीछे आपको इस तरह क्वेश्चन करा दिया है, ये आप देख लीजिए, मैं आपको करा देता हूँ। एक यूज्ड कार डीलर किसी कार को 7.6 लाख रुपए में बेचता है और उसे कुछ नुकसान होता है। यानी कि जब वो 7.6 लाख रुपए में एक कार को बेचता है तो उसको कुछ नुकसान होता है। यदि वह इसे 9.2 लाख रुपए में बेचता तो उसका लाभ उसकी हानि का तीन गुना हो जाता। ये पॉइंट पकड़ने वाला है, इसको ध्यान से देखो। यानी कि जब वह 9.2 लाख रुपए में बेचता है तो जो उसका लाभ है उसकी हानि का तीन गुना हो जाता है। तो कार का क्रय मूल्य क्या था? ऑप्शन हमारे ए बी सी डी आपको दिए हुए हैं। तो देखते हैं, करते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं। यानी कि जब 7.6 लाख रुपए में उसको बेचता है तो नुकसान होता है, और जब 9.2 लाख रुपए में बेचता है तो उसको लाभ होता है। तो हमें कॉस्ट प्राइस निकालना है, तो कॉस्ट प्राइस हमेशा मिड में रखते हैं। तो कैसे निकालते हैं, यानी कि जब कॉस्ट प्राइस से कम में बेचेंगे तो हमें क्या होगा, हानि। जब कॉस्ट प्राइस से अधिक में बेचेगा तो क्या होगा, प्रॉफिट। तो कहा है जो उसकी जो यानी कि जो लाभ है हानि का तीन गुना है। यदि हानि एक हुई है, ठीक है जी, हानि का तीन गुना तो प्रॉफिट कितना, तीन। यहाँ से क्या करेंगे हम, कॉस्ट प्राइस निकालेंगे कैसे, ये समझ में आ गई आपको। यानी कि यदि उसका जो प्रॉफिट है वो हानि का तीन गुना है, हानि हमने एक मान ली तो उसका तीन गुना कितना हो जाएगा, तीन। तो यानी कि यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में, यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में माइनस एक से तीन तक पहुँचने में कितने का कितना अंतर आया, चार का। कितने का, चार का। और ये चार यूनिट बराबर किसके होते हैं, इन दोनों के अंतर के। ठीक है जी, इन दोनों के अंतर के, यानी कि 9.2 में से हम 7.6 घटाएंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, 6.1, यानी कि 1.6। ये हो जाएगा हमारा 1.6। इसका कितना टाइम, 0.4 टाइम, यानी चार चौक सोलह, इसका 0.4 गुना। इसी प्रकार जो हानि हुई है वो भी कितनी हो जाएगी, 0.4, और जो प्रॉफिट हुआ है वो भी 0.4 गुना, यानी कि जो हानि होगी 0.4 गुना। अब कॉस्ट प्राइस हमको निकालना है, यानी लागत मूल्य सीपी, सीपी क्या होगा हमारा, यानी कि जो हमारा यहाँ पे ये एसपी और जो हमारा जो लॉस होया है इन दोनों को हम ऐड कर देंगे। ये सेवन पॉइंट सिक्स प्लस इन दोनों को जब ऐड करेंगे जीरो पॉइंट फोर को तो कितना हो जाएगा हमारा ये आठ लाख, क्योंकि ये सारी बात लाख में चल रही है। तो यहाँ से हम इसका आंसर निकाल सकते हैं, कितना आ गया आठ लाख। या तो आप हानि से इधर से निकाल लो, यदि आपको इधर से निकालना है तो आप इसको इधर से भी निकाल सकते हो। यहाँ से क्या करेंगे हम, अब कोई वस्तु यानी कॉस्ट प्राइस से अधिक में बेची जा रही है तो सेलिंग प्राइस यानी अधिक हो रहा है, तो यहाँ से हमें कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए नाइन पॉइंट टू में से कम करना पड़ेगा जो भी प्रॉफिट हो रहा है, यानी कि जब इस तरीके से हो जाएगा selling price minus profit, selling price nine point two minus और ये कितना हो जाएगा चार तिया बारह यानी वन पॉइंट टू, यानी नाइन पॉइंट टू में से जब हम वन पॉइंट टू लेस करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा यहाँ से भी एट लाख। चाहे आप इधर से निकाल लो चाहे आप इधर से निकाल लो, तो आंसर हमारा हमेशा क्या आएगा, सेम ही आएगा, यानी option D is the right answer. ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और यदि नोट करना है तो नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है, देखो क्या है। रिया ने कुछ लाभ पर एक वस्तु को चार सौ अस्सी रुपये में बेचा, कुछ लाभ पर बेचा है चार सौ अस्सी रुपये में। अगर उसने इसे चार सौ रुपये में बेचा होता तो शुरुआती लाभ यानी कि जो लाभ हुआ स्टार्टिंग में, शुरुआती लाभ के एक तिहाई के बराबर नुकसान होता। जब चार सौ रुपये में बेचता, जो शुरुआत में लाभ हुआ है उसके एक तिहाई के बराबर क्या होता, हानि यानी नुकसान होता। तो वस्तु का लागत मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस क्या होगा? ऑप्शन ए चार सौ पचास, बी चार सौ पच्चीस, सी चार सौ तीस एंड डी चार सौ बीस। कमेंट करके आंसर बताइए क्या आएगा। हम आपको करा रहे हैं, आप देखते बने रहिए हमारे साथ, बोर्ड पर नज़रें गड़ाए अपनी अच्छे से समझते रहिए। तो यानी हमने आपको क्या समझाया था, कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए जो कंसेप्ट था, यानी इधर क्या आता है हमारा, यानी कि जिस पे नुकसान हुई वो वाली वैल्यू, इधर जो यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है वो वाली वैल्यू। यानी नुकसान जब चार सौ रुपये में बेचता है तो रिया जब चार सौ रुपये में किसी सामान को बेचती है तो उसको लॉस होता है, और जब चार सौ अस्सी रुपये में बेचती है तो उसको क्या होता है, प्रॉफिट। जो लॉस है वो प्रॉफिट का एक तिहाई दिया हुआ है, यानी कि ये दिया है हमारा एक तिहाई का मतलब यही तो है, यानी कि माइनस एक से जब हम तीन तक जाएंगे तो कितने का अंतर आ जाएगा, चार का। ये चार यूनिट कितने के बराबर, इन दोनों के अंतर के बराबर। इन दोनों का अंतर कितना हो जाएगा हमारा, अस्सी। ठीक है दोस्तों, चार सौ चार सौ अस्सी का अंतर कितना, अस्सी। तो यह चार यूनिट कितने के बराबर, अस्सी यूनिट के। एक यूनिट की वैल्यू निकालेंगे तो कितना हो जाएगा इसका, कितना गुना, बीस गुना। ठीक है जी, तो यहाँ से हमारी हानि भी कितनी हो जाएगी, बीस गुनी, और जो लाभ है वो भी कितना हो जाएगा, बीस गुना। तो यहाँ से हमें क्या निकालना है, सीपी। सीपी निकालने के लिए क्या बताया था, जो हमारा सेलिंग प्राइस प्लस लॉस, यानी कि सेलिंग प्राइस कितना है चार सौ लॉस कितने का हो रहा है, बीस का, ऐड कर देंगे तो कॉस्ट प्राइस कितना, चार सौ बीस, ये आंसर आ जाएगा। Option D is the right answer. आप इधर से भी इसको निकाल सकते थे, इधर से निकालेंगे, यानी कि जो selling price minus profit, selling price चार सौ अस्सी, प्रॉफिट कितना हुआ है यहाँ पे तीन गुना बीस यानी साठ, चार सौ अस्सी माइनस साठ तो चार सौ बीस। दोनों तरफ से, यानी कि चाहे आप इधर से करो चाहे इधर से, आंसर सेम ही आएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। एक वस्तु को ग्यारह सौ चौंतीस रुपये पर ग्यारह सौ चौंतीस रुपये में बेचने पर रिया को होने वाली हानि इस वस्तु को दस प्रतिशत लाभ पर बेचने से होने वाले जो होने वाले लाभ, होने वाले लाभ के बराबर, होने वाले यहाँ पे लाभ के बराबर है। ठीक है दोस्तों, टेन परसेंट लाभ पर बेचने से होने वाले लाभ के बराबर है। यदि वस्तु को यदि वस्तु को तेरह सौ चौवन पॉइंट फाइव जीरो में बेचती है तो उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। ऑप्शन ए है हमारा सेवन पॉइंट टू, बी है हमारा एट, सी है eight point four and D seven point five. तो आप इस क्वेश्चन को करिए। कैसे करेंगे? जब हम ग्यारह सौ चौंतीस रुपये में बेचने पर रिया को होने वाली जो हानि है, जब टेन परसेंट के लाभ पर बेचने से उस पर होने वाले लाभ के बराबर हो गए, यानी कि यहाँ से यदि मुझे क्या निकालना हो, यहाँ पे दिया है, यानी कि जो ये वाली जो सेलिंग प्राइस है, जब ग्यारह सौ चौंतीस रुपये में बेचते हो, जो दस परसेंट का लाभ होता है वो दस परसेंट के नुकसान के बराबर है। यानी यदि कॉस्ट प्राइस हम हंड्रेड मान के चलते हैं तो दस प्रतिशत का नुकसान हो गया तो कितने रुपए में बेच दी, नाइन्टी में। नाइन्टी परसेंट की वैल्यू कितने के बराबर दी है, ग्यारह सौ चौंतीस। ठीक है जी, यहाँ से हम क्या करेंगे, यदि मैं यहाँ से टेन परसेंट की वैल्यू निकालूँ यानी नौ से भाग कर दूँ, नौ एकम नौ, कितने बजे गए दो, तेईस हो गया, नौ दूनी अट्ठारह, उसके बाद नौ छिका चौवन। ठीक है जी, यानी कि टेन परसेंट कितना हो गया हमारा एक सौ छब्बीस। हमें सबसे पहले कॉस्ट प्राइस निकालना है। कॉस्ट प्राइस कितना होता है, हंड्रेड परसेंट। कॉस्ट प्राइस कितना होता है, सौ प्रतिशत। तो सौ प्रतिशत के लिए टेन के मल्टीप्लाई इधर, टेन के मल्टीप्लाई इधर, यानी कि हंड्रेड परसेंट is equal to कितना हो जाएगा बारह सौ साठ। यानी कि जो कॉस्ट प्राइस आया है यहाँ से निकल कर ये हो गया हमारा बारह सौ साठ। और जो सेलिंग प्राइस है वो कितना है, अब आगे का यदि वह वस्तु को कितने रुपए में, यानी कि तेरह तेरह सौ चौवन दशमलव पाँच जीरो रुपये में बेचे तो उसका लाभ प्रतिशत बताना है। यानी कि बारह सौ साठ रुपये की वस्तु तेरह सौ चौवन पॉइंट फाइव रुपये में बेचते हैं तो कितने प्रतिशत का प्रॉफिट होगा। यहाँ से अब निकाल लो कितने का प्रॉफिट, भाई ये साठ यानी चालीस और चौवन चौरानवे दशमलव पाँच जीरो इतने रुपए का इसका प्रॉफिट हो रहा है, कितने पर, बारह सौ साठ पर। अब प्रॉफिट परसेंट के लिए हमने बताया था रुपयों में ये प्रॉफिट चौरानवे दशमलव पाँच जीरो बटे बारह सौ साठ।
मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, ये तो है प्रॉफिट परसेंट। अब दो जीरो से ये पॉइंट हट जाएगा, एक जीरो से एक जीरो, यानी कि कितना हो गया नौ नौ सौ पैंतालीस बटे एक सौ छब्बीस। यहाँ से इसको आगे और सोल्व कर सकते हैं हम, आगे सोल्व करोगे नौ से देख लो कट जाएगा, नौ एकम नौ, नौ पंजे पैंतालीस, नौ एकम नौ, नौ चौक छत्तीस, यानी कितना होगा एक सौ पाँच बटे चौदह, चौदह सत्ते अट्ठानवे, पॉइंट लगाया कितने हो गए हमारे सात, यानी चौदह पंजे सत्तर, यानी कितना परसेंट प्रॉफिट हुआ हमें seven point five. Option D is the right answer. Question समझ में आ गया होगा, उम्मीद करता हूँ आपने अच्छे से समझा होगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसके बाद हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर लेके चलते हैं, बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा होगा। क्वेश्चन है हमारा, एक वस्तु को तिरसठ रुपये में बेचने से जितना लाभ प्राप्त होता है उससे दो गुना लाभ। क्वेश्चन की लैंग्वेज समझना, जब एक वस्तु को सिक्सटी थ्री रुपये में बेचने से जितना लाभ प्राप्त होता है उससे दो गुना लाभ सिक्सटी एट रुपये में बेचने से होता है, तो वस्तु का क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस क्या होगा। ऑप्शन हमारे ए है साठ, बी है अट्ठावन, सी है पैंसठ, डी है पचपन। तो कमेंट करके आंसर बताइए, हम आपको क्वेश्चन करा देते हैं। हमें क्या निकालने हैं, लागत मूल्य यानी क्रय मूल्य या कॉस्ट प्राइस। जब हम कॉस्ट प्राइस से यानी सिक्सटी थ्री रुपये में बेचने से जितना लाभ होता है उससे दो गुना लाभ सिक्सटी एट रुपये बेचने से होता है। तो जब लाभ हो रहा है तो हमें पता है हमेशा जब लाभ होता है तो कॉस्ट प्राइस से अधिक होगा सेलिंग प्राइस। तो यहाँ पे सेलिंग प्राइस जब सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री में बेचते हैं तो, और जब हम सिक्सटी एट में बेचते हैं, जब हम सिक्सटी थ्री में बेचते हैं तो उससे दो गुना लाभ होता है जब सिक्सटी एट में बेचते हैं, यानी कि इससे दो गुना लाभ होता है। ठीक है जी। जब दोनों जगह हमें अब यहाँ से कॉस्ट प्राइस निकालना है, जब इस तरह की कंडीशन बनेगी तो क्या करेंगे, जब प्रॉफिट एंड प्रॉफिट हो रहा हो तो इन दोनों का जो अंतर होगा सिक्सटी थ्री और सिक्सटी एट का अंतर कितना, पाँच, और इन दोनों का अंतर इक्वल हो जाएगा, यानी कि यहाँ से एक यूनिट बराबर कितने के, पाँच के, इसका कितना गुना, पाँच गुना, तो इसी प्रकार ये भी पाँच गुना हो जाएगा। तो कॉस्ट प्राइस हम जब निकालेंगे सी पी, सी पी होता है सेलिंग प्राइस माइनस हमारा प्रॉफिट, यानी सेलिंग प्राइस सिक्सटी थ्री, प्रॉफिट कितना है पाँच रुपये, तो यहाँ से इसको घटा देंगे तो कॉस्ट प्राइस हमारा कितना आ जाएगा फिफ्टी एट रुपीज़। ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर, यानी ऑप्शन कौन सा, option B is the right answer. तो दोस्तों आप इस क्वेश्चन को देख लीजिए, अच्छा क्वेश्चन था, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो आप स्क्रीनशॉट ले लेते ले लो।
ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। तो आज की क्लास हम आपके साथ यहीं पे अलविदा करते हैं। तो आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब सॉरी हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को सेंड करें, क्योंकि आपकी सपोर्ट से ही हमारा चैनल ग्रो होएगा और आपको भी अच्छे अच्छे कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आपकी तैयारी बहुत अच्छे से होगी, क्योंकि जो हमारे साथ सभी फैकल्टी जुड़ी हुई है वो एक एक्सपीरियंस टीचर है। तो आप हमारे साथ बने रहिए अंत तक, क्योंकि आपको अपने लक्ष्य तक पहुंचना है तो आपको हमारा साथ देना होगा और हम आपके साथ अच्छी तरीके से मेहनत करते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, धन्यवाद।